गुड बॉर्निंग स्टुडेंस सिती हिंदी विध्यालई के ओनलाइन ख्लासीस में आपका फिर से एक बार हार्दीक स्वागत है अब अच्छो यहाँ पे हमारा चौथा लेशन मैट्स में चल रहा है गणीत में जिसमें हम यहाँ पे समय किस सरह से देखे जाते हैं समय को कैसे पैचाना जाता है घड़ी में किस सरह से कौन सी मिनिट का काटा होता है कौन से सेकंड का काटा होता है छोटी वाली सुई क्या दर्शाती है बड़ी वाली सुई क्या दर्शाती है यह हम सीख रहे हैं घड़ी कैसे देखी जाती है ये हम इस चौथे लेशन में सीख रहे हैं कल मैंने आपको हुमवर्पी बेचा था अर्थात वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि ये जो घड़ी है वो आपको ड्रॉ करनी है और फिर उसमें चोटी वाली और बड़ी वाली सुई आपको दर्शानी है इस तरह से मैंने आपको प्रशन नंबर तीन तक हमने किये थे ठीक है यहां तक वीडियो में आप यहां पे ओनलाइन ये जो क्लास है इसमें आप अच्छी तरीके से देख सकते हो अब हमारा प्रशन नंबर है चोटा कौन सा प्रशन है प्रशन नंबर चोटा उसमें क्या सूचना है सबसे पहले ध्यान दो उसके उपर रिक्त सान पूर्ण कीजिए रिक अब हिंदी में क्रम दिये गए हैं हिंदी में आंकड़े दिये गए हैं ठीके क्रम के बाजू में क्या चपा है प्रारंब का समय क्या चपा है प्रारंब का समय याने शुरुवाती समय बाजू में चपा है अंत का समय याने अंतिम समय और दोनों के बीच में कितना अंतर थ समय प्रारं का समय मतलब बच्चों यहांपे क्या है जैसे हम उधान के तौर पए इस्कूल में आते थे ठीक है स्कूल में हम आते हैं बारा बजे साड़े बारा बजे अन्रिव समय याने इस्कूल से हम कितने båजे चुट एboro वह पांच बजे अगर बच्चा यहां पे प्रारम का समय यानि स्कूल में हम बारा बजे आते हैं छूटने का समय पांच बजे होता है तो बारा बजे से पांच बजे के जो भी समय अंतर होता है वो कितना हुआ वो हमें यहां पे लिया गया समय में लिखना है समझ में आया बच्चो इस तरह से हमें ये प्रश्ण नंबर चार करना है बापस एक बार मैं आपको उतारण समझाती हूँ जैसे हम स्कूल में जाते हैं बारा बजे स्कूल में जाने का समय ये हमारा हुआ प्रारम का याने शुरुवाती समय अंत का समय यानि अंतिम समय स्कूल से छुट्टी कितने बजे होती है पांच बजे तो बारा से पांच बजे तक के बीच का जो अंतर है मतलब हमने स्कूल में कितना समय बिताया पांच गणटे कितने पांच गंटे तो लिया गया समय में क्या आएगा पांच गंटे यहां पे एक उदारन आपको दिया गया है देखों पहला प्रारम का समय कितने बजे हैं 8 बजे कितने 8 बजे अंतिम समय बच्चों कितना है नो बच के पैतालीस मिनिट कितना नो बच के पैतालीस मिनिट अब आट से नो बच के पैतालीस मिनिट के बीच में कितना समय हमने ही बिताया तो एक गंटा और पैतालिस मिनिट क्योंकि आंट से नो हुआ एक गंटा और उपर ये पैतालिस मिनिट आएंगे न याने देड़ कौने दो गंटे हमने समय लिया कोई भी कारिय करने के लिए ठीक है दूसरा देखेंगे इसको समझने में बहुत जलबासी नहीं करेंगे बच्चों दीरे दीरे समझेंगे ठीक है दूसरा दूसरे में प्रारम का समय याने शुरुवाती समय कितना है ग्यारा बच के दस मिनिट कितना है ग्यारा बच के दस मिनिट और अंत का समय कितना है 12.15 बजे 12.15 ठीक है तो 11.10 मिनिट से हम शुरू करेंगे शमय 12.15 मिनिट तो 11.10 मिनिट से 12.15 मिनिट के बीच में कितना समय होगा वो हमें सोच के बताना है तो यहाँ पर दोनों के बीच में प्रारम का समय और अंतीम समय सबसे पहले तो यहां पे 11-10 यानि कि यहां पे 12-55 तो 12-10 तक हुआ एक घंटा उसके बाद यहां पे वापस उसी प्रकार से 11-10 से लेकर 12-10 मतलब हुआ एक घंटा और 12-10 से लेकर 12-55 हमें गिनना कैसे वो मैं आपको दिखा रही है ठीक हैं 11-10 से लेकर 12-55 का समय हमें कितना समय हमने पिताया वो गिनना है तो 11-10 से पहले गिनो 12-10 मतलब एक घंटा हुआ और फिर 12-10 से लेकर पचपन मतलब एक घंटा और 45 मिनिट वापस उसी प्रकार से आएगा एक घंटा 45 मिनिट इतना समय हुआ ठीक है फिर यहां पे तीसरा तीसरे में देखो 13 बज़े सबसे पहले मैं आपको बता दू बच्चो आप बोलोगे कि मैडम यहां पे तो हमारी घडियों में एक दो तीन चार पांच छे यह देखो उपर की घड़ी में दिखा रहे हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आंट नो दस ग्यारा और बारा हम सब की घडियों में तो बारा तक ही होते हैं देकिन यहां पे छपा है तेरा तेरा बज़े तेरा बज़े याने दिन के एक बज़े तेरा बज़े याने दिन के एक बज़े कभी-कभी जो घड़ी होती है न जैसे आप बस्टॉप पे जाते हो रेलवे स्टेशन पे जाते हो बचो तो वहां पे आपने डिस्पले पर टाइम देखा होगा तो यहाँ पे तेरा बज़के, तेरा लिखा है, तेरा बज़ने का मतलब दुपेर के एक बज़े, और चोदा बज़के पचीस मिनिट, मतलब दुपेर के दो बज़के पचीस मिनिट, कितने चोदा याने दो बज़के पचीस मिनिट, तेरा मतलब एक बज़के दुपेर के, एक घंटा, पचीस मिनी, आप समझ में आया बच्चो, इस तरह से हमें करना है, धीरे धीरे करेंगे बच्चो कोई चलबाजी नहीं करेंगे, यहां पे धीरे धीरे से सीखेंगे, ठीक है, मैं आपको कुछ गड़ियां कैसे ड्रो करनी है, किस तरह से वो भी मैं आपको चितर दिखाओंगी, ठीक है, धीरे धीरे धोड़े धोड़ा हम प्रश्न करेंगे, एक साथ में नहीं करेंगे, क्योंकि आपको समझने में भी दिक्कत परेशानी होगी, तो हम धीरे धीरे से करेंगे, बाकी का यहां पे चौथा पांच वा चठा यह जो है, नेक्स्ट हम वीडि कीजिएगा, आपको यह घड़ी बनानी है, और खुझ से ही आज आपको होमवर्क में क्या करना है, खुझ से पांच घड़ी बनानी है, होमवर्क में पांच घड़ी बनाकर उसमें आपको समय दर्शाने है, ठीक है, तब तक के लिए यहां पे रुकते हैं, धन्यवाद,